Hello everyone, welcome back to our channel LearnbyExpert. So मैं हम लोगों ने पिछले सेशन में डिस्कस किया था Subject Verb Agreement के बारे में। वर्ब का हमने बेसिक डिस्कस किया था और भी पूरा कंसेप्चुअल जो हमने था वो लास्ट सेशन में डिस्कस कर लिया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है so I have a request, आप वो वीडियो ज़रूर देखिए और उसके बाद इस वीडियो में आएँ, because basic clear करना बहुत ज़रूरी है। जैसे हमारे बेसिक क्लियर होंगे, आज हम सारे जो भी इंपॉर्टेंट रूल्स हैं उसके बाद डिस्कस करेंगे। सो, पिछले सेशन में हम कंसेप्ट्स कवर कर चुके हैं और इस सेशन के लिए हमारे पास अब हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट रूल्स हैं, जो भी हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो इसके अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, मैंने आपको पहले भी बताया था, अभी भी बता रही हूँ कि ये हर एग्ज़ाम में मैक्सिमम एरर डिटेक्शन के क्वेश्चन या फिर और भी जो भी इंग्लिश में क्वेश्चंस आते हैं, मैक्सिमम आपको वर्ब से मिल जाएंगे या फिर टेंस से मिलेंगे। अगर आपको वर्ब आता है, आप समझ समझ लीजिए कि इंग्लिश की आधी से ज़्यादा लड़ाई आप लड़ चुके हैं, आपके बेसिक्स इंग्लिश के वही क्लियर हो जाते हैं। वर्ब आ जाएगा तो आप वॉइस कर सकते हैं, आप टेंस कर सकते हैं, आपके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं आपके I guess seventy to eighty percent तो यहीं पे सॉल्व हो जाएंगे। एंड प्लीज़ अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो एंड तक देखते रहिए, अदरवाइज़ आपके जो भी कॉन्सेप्ट है वो क्लियर नहीं हो पाएंगे। आपको पूरा सीरीज़ देखना पड़ेगा, तब जाके आपके कॉन्सेप्ट्स एकदम क्लियर हो जाएंगे। और मैं आपको एश्योरेंस भी नहीं, मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर आप ये सीरीज़ कर रहे हैं आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है इंग्लिश में। आप चाहे कोई भी एग्ज़ाम ले लीजिए, बैंक ले लीजिए, एसएससी ले लीजिए, यूपीएससी, कोई भी एग्ज़ाम या कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम ले लीजिए, आपकी मैक्सिमम चीज़ें यहीं पे कवर हो जाएंगी। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, बिना देर किए हम अपनी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रूल की ओर बढ़ते हैं। सो, अब आप हमारे स्क्रीन पर रूल देख सकते हैं। Singular subject takes singular verb, plural subject takes plural verb. मैंने लास्ट सेशन में भी कहा था कि वर्ब दो तरीके के, सिंगुलर एंड प्लूरल। याद है आप लोगों को? सिंगुलर वर्ब के साथ हमेशा क्या लगता है? एस और ई एस लगता है, लेकिन प्लूरल वर्ब के साथ एस और ई एस कभी भी नहीं लगता। और ये हम वर्ब ही नहीं, बाकी प्रोनाउन में, नाउन में भी हम लोग बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। अभी तक तो आपके माइंड में बैठ चुका होगा कि जब भी सब्जेक्ट सिंगुलर होगा यानी एक होगा तो हमेशा उसके साथ सिंगुलर वर्ब आएगा, यानी वर्ब के साथ हमेशा एस और ई एस आएगा, ठीक है। और जब भी सब्जेक्ट यानी दो या दो से ज़्यादा होंगे यानी प्लूरल होगा, प्लूरल सेंस दे रहा होगा, तो वर्ब हमेशा क्या आएगा? प्लूरल आएगा, यानी उसके साथ एस और ई एस कभी भी ऐड नहीं होगा। अच्छा एक बात बताइए, हमने हेल्पिंग वर्ब के बारे में लास्ट टाइम डिस्कस किया था, राइट?
तो आप मुझे बताइए इज एंड आर ये हमारे टू बी के फॉर्म है, है ना, टू बी वर्ब के। इज हमारा है सिंगुलर, ठीक है, और ये आर हमारा है प्लूरल। तो याद रखिएगा कि ये प्लूरल के साथ यूज होगा और ये सिंगुलर के साथ। सिमिलरली हैज हमारा है सिंगुलर और हैव हमारा है plural. Alright, was singular, were हो जाएगा प्लूरल के लिए। हम्म, लेकिन जब हम यू की बात करते हैं, यू के साथ एक, एक एक्सेप्शन आ जाता है, आर यूज करते हैं और you were use करते हैं, ठीक है। तो ये बात हमेशा याद रखिएगा। और साथ में हम हैव you use करते हैं, you has नहीं होता, हमेशा you have होता है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप कुछ एग्जाम्पल्स देखिए। करण ईट्स या eat his breakfast early. So ये हमारा एक सेंटेंस है, इसमें सब्जेक्ट क्या है? करण। करण अपना ब्रेकफास्ट जल्दी खा लेता है, ये सेंटेंस का मतलब है, क्लियर है। और यहाँ पे हमारा ये है सब्जेक्ट, तो ये क्या खा लेता है? अपना ब्रेकफास्ट। तो ये क्या हो जाएगा हमारा ऑब्जेक्ट, और यहाँ वर्ब क्या है? ईट। अब मैंने आपको क्या बताया था, सिंगुलर सब्जेक्ट जब भी होगा हमेशा उसके साथ क्या आएगा? सिंगुलर वर्ब। यहाँ पे करण क्या है? सिंगुलर है, तो सब्जेक्ट, सॉरी वर्ब क्या होना चाहिए? सिंगुलर होना चाहिए। तो सिंगुलर वर्ब के साथ हमेशा क्या लगता है? एस और ई एस। ये हमने अभी डिस्कस किया। So correct answer will be eats. So correct sentence क्या होगा? Karan eats his breakfast early. अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। They have gone to the market. Correct है या नहीं है? दे क्या है? प्लूरल। हम बहुत सारे लोगों की बात कर रहे हैं। प्लूरल सब्जेक्ट यानी क्या होना चाहिए? प्लूरल वर्ब होना चाहिए। तो यहाँ पे इसलिए हैव का यूज किया। मैंने आपको बताया था ना कि हैव क्या होता है? प्लूरल होता है, इसलिए ये सेंटेंस एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। करण डू और does his breakfast early. Okay, ये हमने, हम चलिए इसको भी एक बार कवर कर लेते हैं। डू और डज के बारे में हमने डिस्कस नहीं किया है। सो सिंगुलर जो होता है गाइस, सिंगुलर होता है डज, क्योंकि एस ई एस मैंने आपको बताया था ना, आप उससे याद रख सकते हैं। और प्लूरल के लिए हमेशा क्या यूज करते हैं? Do. So Karan does his breakfast early. हम ईट की जगह do does भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, यहाँ पे क्या आना चाहिए? डज आना चाहिए, do. सिंगुलर सब्जेक्ट तो वर्ब क्या होगा? सिंगुलर होगा, यानी डज।
नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं अब। Sita and Geeta are best friends. Sita and Geeta यहाँ पे हमारे क्या है, सब्जेक्ट हैं। किसके बारे में बात हो रही है? सीता एंड गीता। अब यहाँ पे आप देख सकते हो एक से ज्यादा लोग हैं, यानी क्या हो गया, प्लूरल हो गया। सीता एंड गीता दो अलग लोग हैं, हम किसी एक इंसान की बात नहीं कर रहे। सीता एक अलग इंसान है, गीता एक अलग इंसान है, यह दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं। सो यानी सब्जेक्ट है सीता एंड गीता, यानी दो लोग, यानी प्लूरल। अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब कैसा होगा, प्लूरल होगा। इजी। सो हमारे यहाँ पे तब भी इसलिए यहाँ पे आर का यूज किया गया, अगर इज होता तो वो गलत हो जाता। Sita and Geeta are best friends. So ये सेंटेंस भी एकदम करेक्ट है। So I hope clear. Singular subject singular verb, singular verb यानी कि एस और ई एस ऐड होगा, प्लूरल सब्जेक्ट यानी प्लूरल वर्ब, और उसके साथ वर्ब में एस और ई एस ऐड नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने अभी डिस्कस किया कि जब भी एंड आता है, दो नाउन के बीच में अगर एंड यूज हो रहा है तो वर्ब क्या हो जाता है, प्लूरल। अभी हमने क्या किया था कि सीता एंड गीता के बारे में बात कर रहे थे, एंड आ रहा था बीच में, है ना, एंड यूज हो रहा था और ये दो नाउन है। तो जब भी दो नाउन या दो प्रोनाउन के बीच में एंड यूज होता है, हमारा वर्ब क्या होता है, प्लूरल वर्ब होता है। लेकिन ये हर बार केस फॉलो नहीं होता, there are certain exceptions. आप मुझे बताइए, ये जो सेंटेंस अगर हम देखें, let us look at this particular sentence, the vice president and the association head have arrived. एक ये सेंटेंस है, sentence number one and sentence number two. The vice president and association head has arrived. आपको इन दोनों में क्या लगता है कौन सा सही है और कौन सा गलत है? मैं आपको बताती हूँ, दोनों ही सेंटेंस करेक्ट है। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों, ऊपर प्लूरल वर्ब है, नीचे हमारा सिंगुलर वर्ब है, ऊपर हमारा एक जगह पे आर्टिकल है, एक जगह पे नहीं है, मिसिंग है। सो, जब भी आप मान लीजिए, अ, यहाँ पे देखिए vice president and association head की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट एक अलग व्यक्ति है, एसोसिएशन हेड एक अलग ह्यूमन बीइंग है। सो यहाँ पे हम दो अलग लोगों की बात कर रहे हैं। तो जब भी हम दो अलग लोगों की बात कर रहे होते हैं तो यानी कि क्या होता है कि हम प्लूरल सेंस की बात करें, एक इंसान की बात नहीं हो रही, दो इंसान की बात हो रही है। दो इंसान की बात हो रही है तो सब्जेक्ट क्या हो जाएगा हमारा, प्लूरल हो जाएगा, तो वर्ब क्या आएगा हमारा, प्लूरल आएगा। इसलिए यहाँ पे क्या हुआ है, प्लूरल यूज किया हुआ है। हाँ, अब नेक्स्ट सेंटेंस में अगर आप देखेंगे, यहाँ पे the vice president and association head एक ही इंसान है। सो सब्जेक्ट क्या है, singular. Why? Because we are talking about one person. That is the reason we have used singular verb. I mean that is the reason, uh, we have used has. ठीक है, हमने हैव का इस्तेमाल नहीं किया है। अभी हम आइडेंटिफाई कैसे करेंगे?
जब भी दो अलग व्यक्ति होंगे ऐसे केस में क्या होगा, दोनों नाउन के साथ आर्टिकल यूज होता है। हाँ, मेरे को कैसे पता लगा कि वाइस प्रेसिडेंट और एसोसिएशन हेड अलग इंसान है? क्यों? क्योंकि मैंने वाइस प्रेसिडेंट से पहले आर्टिकल यूज किया है और एसोसिएशन हेड से पहले भी आर्टिकल यूज किया है। सो, ऐसे केस में जब हम दो डिफरेंट इंसानों की बात कर रहे हैं तो दोनों नाउन के साथ हमें आर्टिकल लगाना मैंडेटरी होता है। That means we are talking about two persons here and that is the reason we have used have. Okay? ऐसी अगर आप नेक्स्ट सेंटेंस में देखें, यहाँ पे देखिए दोनों के साथ आर्टिकल नहीं है, सिर्फ फर्स्ट वाले के साथ आर्टिकल है, राइट? तभी मैं आइडेंटिफाई कर पा रही हूँ कि that we are talking about one person, vice president and associate association head एक ही इंसान है। जब भी हम दो आ, आ, कोई भी हम दो पर्टिकुलर वर्ड या दो नाउन, दो प्रोनाउन हम यूज कर रहे हैं एक इंसान के लिए, ठीक है, एक ही जने के लिए, तब हम हमेशा क्या करेंगे, फर्स्ट वाले के साथ हम हमेशा आर्टिकल लगा लेंगे, राइट? दैट इज वाई यहाँ पे आप देखिए कि द जो यूज हो रहा है खाली वाइस प्रेसिडेंट के साथ यूज हो रहा है, एसोसिएशन हेड के साथ नहीं हो रहा है, क्योंकि हम एक ही व्यक्ति की बात कर रहे हैं, द, और ये क्या है हमारा वन पर्सन है। Okay, that is why we have used has. Clear है? जब भी दो के बारे में हम बात करेंगे आर्टिकल हम दोनों के साथ लगाएँगे, एक के बारे में बात कर रहे हैं तो फर्स्ट वाले के साथ हम आर्टिकल लगाएँगे। ये एकदम आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखिएगा। सो, अब आप मुझे बताइए कि नेक्स्ट सेंटेंस क्या सही है या गलत। A poet and doctor have come to meet me. अब यहाँ पे are we talking about two person, two two different person, और we are talking about same person? Poet भी और डॉक्टर भी। तो उसके लिए हम क्या आइडेंटिफाई करेंगे, दो नाउन एंड से ज्वाइन है और पहले वाले नाउन के साथ we are talking about two different person और सिंगल वन पर्सन, तो अब हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, आर्टिकल की हेल्प से। आप देखिए आर्टिकल किसके साथ है, सिर्फ फर्स्ट वाले के साथ आर्टिकल है, सेकंड वाले के साथ मैंने कोई आर्टिकल यूज नहीं किया है, तो यानी हम एक ही इंसान की बात कर रहे हैं जो पोएट भी है और डॉक्टर भी है, तभी हमने पहले वाले के साथ ये आर्टिकल लगाया। तो हमारा सब्जेक्ट क्या होगा, सिंगुलर। वाई? क्योंकि यहाँ पे हम एक ही इंसान की बात कर रहे हैं, तो हमारा वर्ब क्या आना चाहिए, वर्ब भी हमारा सिंगुलर आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, हैज, ना कि हैव। तो ये सेंटेंस हमारा गलत हो जाता है, क्यों? क्योंकि हैव का इस्तेमाल किया गया है, इसलिए अगर हैज होता तो ये सेंटेंस एकदम करेक्ट होता। सो ये बात आपको समझ में आ गई कि आ, हमें कब सिंगुलर वर्ब लगाना है और कब प्लूरल वर्ब लगाना है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट कॉन्सेप्ट में बढ़ते हैं।
अभी हम एंड की बात कर रहे हैं। हमने कहा कि एंड से अगर दो नाउन जुड़े हैं तो अगर वो सब्जेक्ट प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब आ जाएगा, लेकिन अगर हम दो व्यक्ति अलग अलग व्यक्ति की बात कर रहे हैं तो प्लूरल वर्ब आएगा। अगर हम सेम व्यक्ति की बात कर रहे हैं तो सिंगुलर वर्ब आ जाएगा। और उसको आइडेंटिफाई कर कैसे करना है, हमें आर्टिकल की हेल्प से आइडेंटिफाई करना है। फर्स्ट के साथ अगर फर्स्ट नाउन के साथ अगर हमारा आर्टिकल अगर सेकंड के साथ नहीं लगा है, वो क्या हो जाएगा हमारा सिंगुलर, सिंग, मतलब एक ही पर्सन के बारे में बात हो रही है इसलिए सिंगुलर वर्ब आएगा। लेकिन अगर हमारे दोनों नाउन के साथ अगर हमारे आर्टिकल लगे हैं, जैसे यहाँ पे लगे हैं, तो तब हम क्या करेंगे, प्लूरल वर्ब का यूज करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ पेयर ऑफ वर्ड्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस बहुत आते हैं इसके। पेयर ऑफ वर्ड्स का मतलब क्या होता है? ऐसे वर्ड्स जिनको हम इकट्ठे यूज करते हैं, दो ऐसे वर्ड्स जिनको हम इकट्ठे यूज करते हैं और क्योंकि वो मिलकर ज्यादा एक स्ट्रॉन्ग आइडिया प्रेजेंट करते हैं, है ना, एक सिंगल थॉट बताते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल देखिए, ट्रुथ एंड ऑनेस्टी, हमेशा सच्चाई और ईमानदारी हमेशा इकट्ठे यूज होता है। ठीक है, सिमिलरली ब्रेड एंड बटर, ये क्या है, ये हमारे पेयर ऑफ वर्ड्स है। Age and experience, rise and fall, ये सारे हमारे क्या है, पेयर ऑफ वर्ड्स हैं, है ना। राइज एंड फॉल, उतार चढ़ाव जिंदगी का हिस्सा है। सो ये हमेशा वो क्या बोलते हैं, उतार, हम कभी ये नहीं बोलते उतार जिंदगी का हिस्सा, हमेशा क्या बोलते हैं, उतार चढ़ाव हमेशा जिंदगी का हिस्सा होते हैं। सो, कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो हमेशा हम इकट्ठे यूज करते हैं और वो एक कॉमन थॉट, एक सिंगल आइडिया रिप्रेजेंट करते हैं। इसलिए क्योंकि वो सिंगल आइडिया रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसलिए हम जो वर्ब लगाते हैं वो सिंगुलर वर्ब यूज होता है। ओके, ये हमेशा याद रखेंगे। मैं आपको जैसे फर्स्ट एग्जांपल अगर हम देखते हैं, ट्रुथ एंड ऑनेस्टी, क्या है हमारा, हमारा ये पेयर ऑफ वर्ड्स है। इज या फिर आर द बेस्ट पॉलिसी, मैंने आपको क्या बताया, सिंगल आइडिया, कॉमन थॉट यानी सिंगुलर वर्ब। तो इज आएगा या आर आएगा, इज आएगा, राइट। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, their bread and butter depend on his job. यहाँ पे क्या है, subject bread and butter, subject हमारा प्लूरल है सिंगुलर है, it is a singular subject. Why? Because it is pair of word. हाँ, तो वर्ब हमारा क्या होगा, सिंगुलर होगा, और सिंगुलर वर्ब में क्या होता है, एस और ई एस अटैच होता है। तो डिपेंड की जगह क्या आना चाहिए, डिपेंड्स आना चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, Same example, age and experience bring wisdom to man. सही है या गलत है? बिल्कुल गलत है। मैं आपको रीजन बताती हूँ। सब्जेक्ट हमारा क्या है? एज एंड एक्सपीरियंस। हाँ, एज एंड एक्सपीरियंस ये क्या है हमारा? पेयर ऑफ वर्ड है। Again pair of word is singular subject. So जब सिंगुलर सब्जेक्ट होगा वर्ब भी सिंगुलर होगा, तो ब्रिंग का सिंगुलर क्या होता है? ब्रिंग्स होता है। ओके, चलिए अब हम नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Rise and fall is a part of life. Rise and fall again pair of word, subject क्या हुआ? सिंगुलर हुआ, तो वर्ब भी क्या होगा? सिंगुलर होगा। और यहाँ पे इज का इस्तेमाल किया गया, यानी सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो यानी ये क्या है? एकदम करेक्ट सेंटेंस है। ऑलराइट, मैं आपको पेयर ऑफ वर्ड्स के कुछ एग्जाम्पल देती हूँ जो बहुत ही कॉमनली यूज होते हैं हमारे एग्जाम्स में। सो आप लोग उसकी लिस्ट बनाइए, एकदम आप पढ़ेंगे आपको वैसे ही याद हो जाएगा। आप, आ, मैं शुरू करती हूँ। Lock and key, horse and carriage, bread and butter. Bread and butter का अभी हमने एग्जाम्पल भी किया था। स्लो एंड स्टेडी, ये, आ, और है राइज एंड फॉल, ये भी हमने अभी एग्जाम्पल किया था। आ, एक यूज होता है राइस एंड करी, जी हाँ, ये भी एक हमारा पेयर ऑफ वर्ड है। आ, एक ये भी लिख लीजिए, अप्स एंड भी यूज होता है उसके साथ, और भी यूज होता है डाउन। देखिए अप के साथ ऐसा है, डाउन के साथ ऐसा नहीं है। सॉल्ट एंड पेपर, जो जो एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है वो सारे मैं आपको लिखवा रही हूँ। एक आ, आ, है हमारा कप एंड सॉसर, shirt and tie, birds and bees, give and take, बहुत सुना होगा गिव एंड टेक के बारे में। एक लॉस्ट एंड फाउंड बहुत कॉमन आता है। हम्म, एक लिख सकते हैं आईज एंड ईयर्स, रेन और शाइन, एक है coming and going, एक है crown and glory, truth and honesty, ये भी ये बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में यूज हुआ हुआ है वर्ड। राइज एंड फॉल मैंने नहीं करवा दिया, राइज एंड फॉल। आप ये भी लिख सकते हैं हैमर एंड सिकल, ठीक है। आई थिंक मैक्सिमम मैंने आपको कवर करा दी, ये सारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए आपके सारे इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ ये सारे आप एक बार पढ़ लेंगे, अपने आप आपके माइंड में बैठ जाएगा। ऑलराइट, तो इनके साथ हमेशा याद रखिएगा, हमेशा singular, uh, since it is treated as a singular subject, तभी इसके साथ हमेशा हम सिंगुलर वर्ब यूज करेंगे। अभी हम एक क्वेश्चन uh, करते हैं, ये हमारा प्रीवियस ईयर IBPS का क्वेश्चन है, IBPS Clerk में ये आ चुका है क्वेश्चन, ठीक है। Question is, the scheme which will be launched during the next 2 years require an additional investment of 100 crore. आपको सब, आपको ये सेंटेंस देख के, बड़ा देख के बहुत डर लग रहा होगा, बट इसमें डरने की कोई बात नहीं है। जो अभी हमने रूल पढ़ा है एकदम वही अप्लाई होगा यहाँ पे। यहाँ पे हम सब्जेक्ट क्या है, स्कीम। हम क्या बात कर रहे हैं, स्कीम की बात कर रहे हैं। Scheme which will be launch during next next 2 year. जो ये स्कीम है जो नेक्स्ट 2 साल में जब ये लॉन्च होगी, है ना, लॉन्च होगी, इस स्कीम को क्या चाहिए, एडिशनल इन्वेस्टमेंट चाहिए है 1 करोड़ की, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट आ जाता है द स्कीम, और यहाँ पे हमारा वर्ब क्या है, रिक्वायर, और हमारा सब्जेक्ट क्या हो, the scheme. We are talking about one scheme, तो सब्जेक्ट हमारा क्या हो जाएगा, सिंगुलर। सिंगुलर सब्जेक्ट यानी सिंगुलर वर्ब, तो रिक्वायर नहीं आएगा, रिक्वायर्स आएगा, है ना, क्योंकि सिंगुलर वर्ब में हमेशा हम एस और ई एस ऐड करते हैं। सी वेरी सिंपल, सेंटेंस से डर सकते हैं लेकिन रूल देखिए एकदम सिंपल सा अप्लाई हो रहा है, ओके। और ये क्या IBPS का क्वेश्चन है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी IBPS का क्वेश्चन है। द एक्ट्रेस, हम एक्ट्रेस के बारे में बात कर रहे हैं, एक्ट्रेस हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। The actress believes in being fit and feels that, see actress क्या करती है, बिलीव करती है, तो हमारा क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है और बिलीव्स क्या है, सिंगुलर वर्ब है, तो ये एकदम करेक्ट है।
Um, sorry, the actress believes in being fit and feels, sorry, uh, मैं आपको दोबारा पढ़ के सुनाती हूँ। The actress believes in being fit, ये सेंटेंस एकदम करेक्ट हुआ बिकॉज सब्जेक्ट क्या है हमारा, एक्ट्रेस, और वर्ब भी क्या उसके अकॉर्डिंग यूज किया है। And feels that there are too much hype around size zero in the entertainment world. अच्छा, ये फील्स किसके लिए यूज किया है? एक्टर, एक्ट्रेस हमारी बिलीव भी करती है और फील भी करती है, तो ये फील किसके लिए यूज हो रहा है? एक्ट्रेस के लिए यूज हो रहा है। सब्जेक्ट सिंगुलर, वर्ब भी सिंगुलर, ये भी एकदम करेक्ट है। क्या फील कर रही है कि बहुत ज्यादा हाइप है। अब आप ये देखिए, too much hype, too much hype, ये क्या हमारा अनकाउंटेबल नाउन है और हमने नाउन में भी पढ़ा है, मैं एक बार दोबारा बता देती हूँ, जब भी अनकाउंटेबल नाउन होता है उसके साथ हम हमेशा सिंगुलर वर्ब यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? अनकाउंटेबल नाउन यानी टू मच हाइप के बारे में बात कर रहे हो। तो यहाँ पे हमारा वर्ब भी क्या आना चाहिए? सिंगुलर आना चाहिए, और सिंगुलर क्या होगा? इज होगा। ठीक है, आपको समझ में आ गया कि हमने किसके अकॉर्डिंग करा, क्योंकि हाइप हमारा क्या है, अनकाउंटेबल है। और यहाँ पे हम जब ये सेंटेंस अगर अलग सेंटेंस देखें, there are too much hype, तो यहाँ पे क्या आना चाहिए? इज आना चाहिए। वाई? बिकॉज ये वर्ब जो रेफर कर रहा है वो अनकाउंटेबल नाउन को रेफर कर रहा है, और अनकाउंटेबल नाउन के साथ हम क्या यूज करते हैं? Singular verb. Clear? Next question. In the aftermath of the Asian tsunami, the sporting community have responded swiftly to the to contribute in whatever way it could, both financially and qualitatively. So, यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है? In the aftermath of Asian tsunami, the sporting community. So the subject is the sporting community और वर्ब क्या है हमारा? हैव. सो यहाँ पे ये जो the sporting community, is it a singular singular subject और a plural subject? Since sporting community, एक कम्युनिटी की हम बात कर रहे हैं, तो ये क्या है हमारा? सिंगुलर, सिंगुलर रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हमारा जो वर्ब आएगा तो वर्ब भी क्या आएगा? सिंगुलर आएगा। तो यहाँ पे क्या यूज होना चाहिए? हैज यूज होना चाहिए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रूल, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, mark this as very important या फिर स्टार, जो भी आप मार्क करते हैं जरूर करिए। जब भी दो सब्जेक्ट को ज्वाइन किया जाता है, विद से, टुगेदर विद से, अलोंग विद से, एज वेल एज से, इन एडिशन टू से, बट से, लाइक से, unlike, besides, including, excluding and not, rather than, led by, governed by, जब भी हम दो सब्जेक्ट को इन दोनों से ज्वाइन करेंगे, हमेशा जो वर्ब यूज होगा वो फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग होता है।
फर्स्ट सब्जेक्ट यानी एस वन के अकॉर्डिंग हमारा वर्ब यूज होगा। ठीक है, हमने अभी एंड के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, अब हम दूसरे एग्जाम्पल्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। सो ये बात हमेशा याद रखनी है, verb will be use according to first subject. Exam में विद बहुत आया है, टुगेदर विद बहुत आया है, along with, as well as बहुत आया है, और गवर्न बाय आया हुआ है, लेड बाय आया हुआ है। ये कुछ इम्पोर्टेंट एग्जाम ओरिएंटेड या फिर आप कहिए कि बहुत फेवरेट रूल है जिस पे बहुत एरर बनते हैं। ठीक है, चलिए हम कुछ एग्जाम्पल डिस्कस कर लें, इसी के बेस पे सेंटेंस देखते हैं। Karan along with his friends are going on a picnic tomorrow. अब यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट क्या है? करण एंड हिज फ्रेंड्स। ये हमारा क्या है? सब्जेक्ट। आप देख रहे हैं ये सब्जेक्ट को किस चीज से ज्वाइन किया हुआ है? अलोंग विद से। इस केस में हमने क्या डिस्कस किया था? Verb will be used according to the first subject. First subject हमारा करण है और करण क्या है? सिंगुलर है। तो यहाँ पे हमारा क्या यूज होना चाहिए? इज या आर? इज यूज होना चाहिए। ठीक है, अब आप मुझे नेक्स्ट सेंटेंस एक बार देखिए और खुद कोशिश करिए कि क्या इसके अंदर क्या एरर। देखिए, teachers along with the students, यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट क्या है? Teachers along with the students. और इस ये किस चीज से ज्वाइन हो रहा है? अगेन अलोंग विद से ज्वाइन हो रहा है। और जब भी ऐसा होता है कि दो सब्जेक्ट अलोंग विद से ज्वाइन होते हैं तो वर्ब कैसा यूज होता है? Verb is used according to the first subject. यहाँ पे हमारा फर्स्ट सब्जेक्ट क्या है? टीचर्स। टीचर्स क्या है? सिंगुलर और प्लूरल, हम बहुत सारे लोगों की बात कर रहे हैं, सो सब्जेक्ट इज प्लूरल, तो वर्ब भी क्या होगा? प्लूरल होगा। तो हैज आना चाहिए, हैव, हैव आना चाहिए, क्योंकि हैव प्लूरल हमारा वर्ब है। सो क्लियर, हमने कम से कम चार, तीन चार तो रूल आराम से डिस्कस कर लिए कुछ एग्जाम्पल के बेसिस पे। ऑलराइट, सो ये कुछ मेजर रूल्स थे और हम नेक्स्ट सेशन में इसका कंटिन्यूएशन करेंगे और इम्पोर्टेंट रूल्स हम डिस्कस करेंगे और एग्जाम के क्वेश्चंस लेकर आएंगे। ऑलराइट, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है प्लीज़ आप लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा और ये पूरी सीरीज़ देखेंगे, मैं अभी भी कहती पूरी सीरीज़ देखिए तब आपको बेनिफिट होगा। हाँ, अगर इनकम्प्लीट नॉलेज, इनसफिशिएंट नॉलेज कभी भी फ़ायदा नहीं देती है। ठीक है, एक एक पॉइंट सीखना बहुत ज़रूरी है एग्जाम के लिए। Alright, thank you so much everyone. Thank you for watching this video.